हाय फ्रेंड्स, तो इस वीडियो हम लोग ये पर्टिकुलर प्रोग्राम देखेंगे, तो डायरेक्टली एग्जांपल से इसको समझते हैं। तो इनपुट के फॉर्म में हमें एक अलाउड वर्ड मिलेगा और एक एरे मिलेगा जिसमें बहुत सारे स्ट्रिंग होंगे। तो बेसिकली हमें काउंट करना है कंसिस्टेंट स्ट्रिंग्स। तो किसी भी स्ट्रिंग को हम कब कंसिस्टेंट बोल सकते हैं? जब उसके सारे कैरेक्टर्स अलाउड वाले में हों। तो इस पहले स्ट्रिंग की बात करते हैं, तो ए ए अकर कर रहा है अलाउड में, डी डी अकर नहीं कर रहा है, तो इस स्ट्रिंग को हम कंसिस्टेंट में काउंट नहीं कर सकते फ्रेंड्स। आगे मूव करते हैं, इस स्ट्रिंग में बी एंड डी है, तो बी तो अकर कर रहा है लेकिन डी अकर नहीं कर रहा है, तो इसको भी हम कंसिस्टेंट में काउंट नहीं कर सकते। इसमें तीन बार ए अकर किया है एंड बी अकर किया है, तो ए भी है अलाउड वाले में एंड बी भी है, तो इसको हम लोग एज ए कंसिस्टेंट स्ट्रिंग ले सकते हैं। अगले पे मूव करते हैं, इसमें भी बी है एंड ए है, तो ये भी हम एज ए कंसिस्टेंट स्ट्रिंग ले सकते हैं, राइट। अब इसकी बात करते हैं, बी तो है अलाउड वाले में, ए भी है अलाउड वाले में, लेकिन डी अलाउड वाले में नहीं है। तो एक भी अगर नॉन अलाउड कैरेक्टर मिल जाता है तो उसको हम कंसिस्टेंट में काउंट नहीं कर सकते। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, दो ऐसे स्ट्रिंग है जो कंसिस्टेंट में काउंट हो रहे हैं, इसीलिए हमारा आंसर जो है यहाँ पर टू है। तो ये हो गई बेसिक सी प्रॉब्लम स्टेटमेंट। अब इसको अप्रोच कैसे कर सकते हैं? तो, तो जैसा कि हम लोग कर रहे थे, एक एक वर्ड इस एरे में से निकाल रहे थे और उसका फिर एक एक कैरेक्टर निकाल रहे थे और चेक कर रहे थे यहाँ पर अलाउड वाले वर्ड में वो है कि नहीं। अगर सारे कैरेक्टर मिल जाते हैं अलाउड में तब तो वो कंसिस्टेंट है, अदरवाइज नहीं है। तो बेसिकली हमें करना क्या है, अलाउड वाले में हमें चेक करना है कि कोई पर्टिकुलर कैरेक्टर है कि नहीं। तो अगर इसमें लीनियर सर्च लगाते हैं तो टाइम टेकिंग प्रोसेस है, तो इंस्टेड ऑफ दैट हम लोग क्या कर सकते हैं, एक तो हैशिंग का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर एक और भी सिंपलर तरीका है। सिंपलर तरीका ये है फ्रेंड्स कि हम लोग एक एरे यूज़ करेंगे, लेट्स से बूलियन एरे, और जो ज़ीरो इंडेक्स होगा वो ए को रिप्रेजेंट करेगा, वन बी को रिप्रेजेंट करेगा एंड सो ऑन। यहाँ पर जो 25 इंडेक्स होगा वो बेसिकली हमारा जेड को रिप्रेजेंट करेगा, राइट। तो आप समझो कि index A, index zero A को, वन बी को एंड 25 जेड को। अगर जैसे इस एग्जाम्पल में ए है तो यहाँ पर हम लोग क्या रख देंगे, ट्रू, और बी में भी ट्रू, बाकी हर जगह क्या होगा, फॉल्स होगा हमारा। तो इससे क्या होगा, चेकिंग हमारा कि कोई कैरेक्टर अलाउड में है या नहीं, उसका टाइम काफ़ी रिड्यूस हो जाएगा एंड ऑर्डर ऑफ वन में हो जाएगा, करेक्ट। तो पहले हम लोग अलाउड स्ट्रिंग जो मिला है उसको इस फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे एंड फिर इस वर्ड को ट्रेवर्स करेंगे, एक एक को निकालेंगे एंड फिर जैसे हमारा वर्ड आया लेट से ए ए ए बी, ये वाला वर्ड आया। अब इसको हम लोग बेसिकली कैरेक्टर में कन्वर्ट कर देंगे और एक कैरेक्टर चेक करेंगे। अगर सारा कैरेक्टर इस अलाउड वाले वर्ड में है तब तो हम उसे कंसिस्टेंट में काउंट उसका इंक्रीज कर लेंगे।
तो I hope हमें बेसिक आइडिया समझ में आ गया होगा। अब इंप्लीमेंट करते हैं, वहाँ से हमें और भी क्लैरिटी मिलेगी। तो सबसे पहले हम लोग बूलियन एरे बनाते हैं और जिसका साइज़ हम लोग रख लेंगे 26 और एक वेरिएबल ले लेते हैं काउंट, जो कि नंबर ऑफ कंसिस्टेंट स्ट्रिंग का काउंट मेंटेन करेगा। और सबसे पहले इस बूलियन एरे को अलाउड वाले वर्ड के अकॉर्डिंग फिल करते हैं। तो क्या करते हैं, यहाँ लिखते हैं for char C H colon allowed dot to char array, मतलब जो भी हमें स्ट्रिंग या वर्ड मिला है उसको कैरेक्टर एरे में हम लोग कन्वर्ट कर ले रहे हैं एंड फिर एक एक कैरेक्टर निकाल के वो सी एच में रखता जाएगा, राइट। और फिर इसी के अकॉर्डिंग हम लोग एरे में ट्रू एंड फॉल्स भरते जाएंगे। तो यहाँ लिखते हैं सी एच माइनस ए। तो इससे होगा क्या फ्रेंड कि जो भी कैरेक्टर होगा, और ये गिवन है कि हमें लोअर केस अल्फ़ाबेट ही मिलेगा, अगर ए आएगा तो ये चीज़ कन्वर्ट क्या हो जाएगी ज़ीरो में, और वहाँ पर हम लोग क्या रख देंगे ट्रू। अगर यही सी एच में जेड आया होता तो ए माइनस होने पे ये कन्वर्ट हो जाता 25 में, और वहाँ पर हम लोग क्या मार्क कर देंगे ट्रू। तो जो जो कैरेक्टर अकर किया है उस पर हम ट्रू मार्क कर देंगे। तो अब क्या करते हैं, हम लोग वर्ड्स वाले एरे में से एक एक वर्ड निकालते हैं। तो यहाँ लिखते हैं स्ट्रिंग वर्ड। अब यहाँ पर एक हम लोग ले लेते हैं बूलियन वेरिएबल और यहाँ पर लिखते हैं कंसिस्टेंट इक्वल टू ट्रू। तो इस वर्ड को एज्यूम कर लेते हैं कि ये कंसिस्टेंट है। जैसे ही कोई कैरेक्टर ऐसा मिल जाएगा जो अलाउड में नहीं हो, तब हम कंसिस्टेंट इसको फॉल्स मार्क कर देंगे। तो यहाँ लिखते हैं char C H word to char array. अब इस वर्ड का एक एक कैरेक्टर निकाल रहे हैं और सी एच में रखते जा रहे हैं। तो अब सी एच को चेक करते हैं कि वो अलाउड में है या नहीं। तो यहाँ लिखते हैं if A R R C H minus A double equal to false, it means कि हमें एक ऐसा कैरेक्टर मिल गया जो कि अलाउड में नहीं है। तो अब उस स्ट्रिंग को, उस वर्ड को हम कंसिस्टेंट नहीं मान सकते। तब हम क्या करेंगे, यहाँ पर कंसिस्टेंट वाले वेरिएबल का वैल्यू बदल देंगे और यहाँ पर फॉल्स कर देंगे एंड इस बेसिकली लूप को भी ब्रेक कर सकते हैं, क्योंकि अगर एक भी कैरेक्टर मिल गया जो कि अलाउड में नहीं है तो वो इनकंसिस्टेंट है, वो कंसिस्टेंट में काउंट नहीं होगा, तो आगे चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, ये फॉर लूप थोड़ा सा यहाँ गड़बड़ हो रहा है, यहाँ पर ये ऐसे आना चाहिए ब्रैकेट, ये ब्रैकेट यहाँ आ गया था। अब इस फॉर लूप के बाद अगर कंसिस्टेंट अभी भी ट्रू है, it means जो वर्ड हमने लिया था वो कंसिस्टेंट है, तो यहाँ लिखते हैं if consistent double equal to true. अगर कंसिस्टेंट ट्रू है it means कि वो वर्ड कंसिस्टेंट है। अगर वो वर्ड कंसिस्टेंट है तो काउंट का वैल्यू हम लोग एक से इंक्रीज कर लेते हैं। I think that's it, इससे हमारा काम हो जाएगा। अब इस फॉर लूप के बाद हम क्या कर सकते हैं, रिटर्न कर सकते हैं काउंट का वैल्यू। रन करके देखते हैं। तो सैम्पल टेस्ट केसेस एक्सेप्ट हो रहे हैं फ्रेंड्स, सबमिट करते हैं। तो बढ़िया, ये सोल्यूशन हमारा एक्सेप्ट हो रहा है। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।